चलिए फ्रेंड्स आज हम खवा पोडी बनाते हैं, यह हर गर में बहुत कम बनता है, क्यूंकि एक कोई खास प्रेड फेस्टिवल में नहीं बनता, इसलिए बहुत लोगों में confidence नहीं रहती है कि एक पोडी बनाने में, अगर खवा पतला हुआ तो क्या करेंगे, अगर खवा आइकन आल पर जरूर प्रेस करना, तो चलिए बनाते हैं खवा पोडी, इसके लिए मैंने 500 ग्राम खवा, 500 ग्राम शक्कर लिया है, थोड़े से हरीव इलाइचे और थोड़ा जाइफल लिया है, आटे के लिए मैंने 1 कटोरी आटा और 2 टीस्पून मैदा लिया है, मैदा आटा गुंत ले रहे हूँ, जितना सारण का रोल रहता है, उतना ही आटे का भी रोल रहता है, फ्रेंट्स, आटे को भी अच्छी तरसे टाइम देकर लगाना चाहिए, इसे 20 मिन्स के लिए साइड में रखेंगे, तो चलिए खवा भून लेते हैं, खवा को बहुत ज्यादा भी भूनना नहीं है, और बहुत कम भी भूनना नहीं है, बहुत कम भूनेंगे तो ये पतला हो जाता है, अगर आप ज्यादा भूनेंगे तो ये ड्राय हो जाता है, तो इस तरह से थोड़ा सा कड़ाई चोड़ने के बाद इसे निकाल दीजिए, यह देखिए अभी यह बन गया है इसे अब निकाल लेंगे ठंडा करने के लिए रखेंगे जब तक यह ठंडा होता है आटे को सॉफ्ट कर लेंगे आटे को अच्छी तरसे टाइम देकर सॉफ्ट कर लीजे थोड़ा सा ओईल बीच-बीच में से लगाकर चलिए खवा को देखते हैं मेरा खवा तो एकदम परफेक्ट बना था एकदम सॉफ्ट बना था तो चलिए देखते हैं शक्कर मिलाने के बाद इसका टेक्शर कैसे बनता है अगर बहुत ज्यादा ड्राय हुआ तो डरने की कोई बात नहीं है फ्रेंट्स मैंने विलाईची पाउडर थोड़ा शक्कर में डालकर पीस लिया था वह मैंने मिक्स किया है डाइसो ग्राम पूरा मैंने शक्कर नहीं डाला है सिर्फ 190 ग्राम डाला है शक्कर डालने के बाद मुझे थोड़ा सा ड्राय लगा और 2.5 स्पून मैंने घी डाला है घी डालने के बाद एकदम पूरण जैसे सौप्ट हुआ था यह देखिए एकदम मस्त बना था तो चलि गी लगाने से घी या ओईल लगाने से फुलते हैं अच्छी तरसे पोड़ी हो या कोई भी पोड़ी हो आपको जितना चाहिए उतना आप सारण भर लीजिए गोला बनाने का भी ट्रिक रहते हैं बहुत लोगों के अलग अलग से जितना आटे का रोल है जितना सारण का रोल है उतना ही है गोला बनाने का रोल है इसे में कोई ट्रिक नहीं है आप सिंपल जैसे चपाथि या पूर्ण-पूरी बिलते हैं हलके हातों से इसे बेल लीजिए किनारे बेल लीजे किनारे अगर मोटे रहते हैं तो दिखने में भी अच्छा नहीं दिखता है खाने में भी अच्छा नहीं लगता है यह देखिए पूरा स्प्रेड हुआ है सारण यह देखिए मेरा मेथेड की गोला कैसे बनाती हूं मैं बहुत सारे ट्रिक है आपको जो पसंद है आप इसा ट्राइ कीजिए इस तरह से भी एक बार ट्राइ कीजिए कटोरी जैसे पहले बनाईए और अंगोटी की साहाई से सभी ऐसे ही करते हैं लेकिन जब फोल्ड करते हैं उपर के साइड से उसमें भी बहुत सारे ट्रिक्स है इस तरह से भी एक बार ट्राइ कीजिए ज़रूर मैं पोरी डालने से पहले ज़रा साव बना लिती हूँ थोड़ा ओयल गी डालकर थोड़ा अटा लेकर इस तरह से क्लीन कर ली जे इसतरह से करने से दफे का टेमपरेचर भी समझ में आता है कितना गरम हो आए कितना वो सब आधे को आथे में दिख जाता है इस तरह से घी या अगर खवा पतला हुआ तो डरने की कोई बात नहीं है इसमें 2-3 टीस्पून आप बेशन का आटा थोड़ा सा घी में आप भून कर इसमें मिक्स कर दीजे परफेक्ट खवा बन जाता है अगर ड्राय हुआ तो मिक्सर में आप चला लीजे यह देखिए सारण कितना अच्छा स्प्रेड हुआ था अंदर से यह बहुत कम बनाते हैं फ्रेंट्स क्यूंकि यह कोई फेस्टिवल में खास बनता नहीं है ऐसे ही बनाते हैं इस तरह से जरू ट्राय कीजिए यह वीडियो देखने के बाद आपको डिफिकल्टी नहीं जाएगी मेरा पूरा वीडियो देख के लिए थैंक यू फ्रेंड्स थैंक यू